फिर कुछ लोगों को गुस्सा आएगा, लेकिन ये बात 100 परसेंट सही है कि भारत के पड़ोसी इस धरती के सबसे नाकारा देश हैं। और मेरी ये बात फिर से भारत के पड़ोसी देश ने ही खुद से छह महीने के अंदर साबित करके रख दी है, आपके सामने लिटरली प्रैक्टिकल कर दिया है। क्या है प्रैक्टिकल? कि भारत के तमाम पड़ोसी देश नाकारा हैं। जब जब इनका अच्छा टाइम चलता है, इनके पास पैसों की कमी नहीं होती, जब तक ये लोन लेकर घी पीते हैं, तब तक भारत के पड़ोसी देश और उनके नेताओं का एक ही ठिकाना है, एक ही पता है, वो है भारत के दुश्मन देशों की गोद। लेकिन जब उस उधार के घी की किश्तें चुकानी होती है ना, इनकी लंका लग जाती है। ये डिफ़ॉल्ट दिवालिया होने की कगार पर पहुँचते हैं तो फिर भारत के पास गिड़गिड़ाते हुए आते हैं कि हमारी मदद कर लो, वरना हम बर्बाद हो जाएँगे। सिर्फ़ तीन सालों में ही श्रीलंका, नेपाल इस बात को सही साबित कर चुके हैं। लेकिन तीसरा देश इस लिस्ट में जुड़ चुका है, वो है मालदीव। स्क्रीन पर आप देखिए, मालदीव अब बैंकरप्सी की कगार पर पहुँच चुका है। एक हफ़्ते के अंदर अगर इन्होंने एक खास बॉन्ड की किस्तें नहीं चुकाई, एक जो इन्होंने बड़ा लोन लिया था उसकी किस्तें नहीं चुकाई, तो ये देश ऑफिशियली यानी कि आधिकारिक तौर पर बैंकरप्ट हो जाएगा, यानी कि दिवालिया घोषित हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। एक हफ़्ते के अंदर भारत अगर इनकी मदद नहीं करता है तो ये 100 परसेंट दिवालिया घोषित होंगे, क्योंकि इस देश का खजाना मुश्किल से 40 करोड़ डॉलर बचा है और इनका कर्ज की जो किस्त है वो इससे बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन आपका सवाल होगा कि भारत इनके कर्जे क्यों चुकाए, भला कर्ज लेकर घी ये पिए और फिर बाद में भारत इनकी किस्तें भरता फिरे। मदद वो करेंगे जिनके कहने पर पिछले छह महीनों से इनका राष्ट्रपति, इनकी सरकार, भारत के प्रधानमंत्री, भारत की जनता और भारत को गालियाँ दे रहे थे, भारत के खिलाफ इतनी घटिया लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे थे जो कि किसी आम आदमी को भी शोभा नहीं देती। ऐसे में वो ही इनकी मदद करेंगे जिनके कहने पर ये सब कुछ हो रहा था। तो बात आपकी सही है, ये पहले उन्हीं देशों के पास, अपने आकाओं के पास मदद मांगने बीजिंग गए थे, तुर्की गए थे और रिपोर्ट तो यह है कि पाकिस्तान तक भी चले गए थे, लेकिन किसी ने भी इनकी मदद करने से मना कर दिया। यहाँ तक कि जो इनके साथी अरब देश हैं उन्होंने तो दूर से ही हाथ जोड़ लिए कि बाबा हमें माफ़ करो, और चीन ने तो ये कह दिया कि भाई कर्ज तो हम तुम्हें दे देंगे, फिलहाल कुछ किश्तों में रिलैक्सेशन भी दे देंगे, लेकिन हमें कुछ ना कुछ बदले में चाहिए होगा, यानी कि ज़मीन या फिर कोई बंदरगाह या कोई एयरपोर्ट। यानी कि चीन मदद तो छोड़िए, इनकी मजबूरी का फिलहाल फायदा उठाकर इन्हें ब्लैकमेल उल्टा कर रहा है। इसीलिए इनके पास कोई और चारा नहीं बचा भारत के सिवाय। इसीलिए इसके ऊपर आप देखिए, इनका बेशरम राष्ट्रपति अब खुद अपनी सारी शर्म बेचकर भारत के दौरे पर आना चाहता है। लिटरली भारत के सामने दरख्वास्त की जा रही है कि हमारे राष्ट्रपति आपके प्रधानमंत्री आपकी सरकार के साथ बैठक करना चाहते हैं। लिटरली मालदीव की सरकार गिड़गिड़ा रही है कि कुछ भी करके पीएम मोदी के साथ एक बैठक अरेंज हो जाए हमारे राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू की। फ़िलहाल इसको लेकर कंफर्मेशन नहीं आई है कि पीएम मोदी मिलना चाहते हैं या नहीं, लेकिन एक हफ़्ते के अंदर किसी भी हालत में वो चाहते हैं कि भारत उनकी मदद करे और इसीलिए वो भारत आना चाहते हैं। कुछ रिपोर्ट में ये भी सजेस्ट किया गया है कि भारत मालदीव की मदद करने को तैयार है, लेकिन भारत इस बार मुफ़्त का मलीदा इन्हें नहीं पेलने देगा। कुछ ना कुछ भारत को देना पड़ेगा और भारत विरोधी जो एजेंडा चल रहा है मालदीव में वो भी ख़त्म करना होगा। इसके अलावा चीन का जो प्रभाव है उस पर भी प्रहार करे मालदीव, ये सारी डिमांड्स होगी तभी भारत मदद करने को तैयार होगा, वरना हमारी तरफ़ से दूर से ही राम राम है। लेकिन आप जरा इमेजिन कीजिए कि मालदीव की ये जो कट्टर सरकार है ये कितनी ज़्यादा बेशरम है। पिछले छः महीने से लगातार भारत के आम लोगों को ये कह रहे थे कि हमें आपकी ज़रूरत नहीं, हमारे यहाँ टूरिस्ट चीन से आ जाएँगे, हमारी मदद चीन कर देगा। लेकिन आज भारतीय टूरिस्टों के ना आने की वजह से इनकी कमाई इतनी ज़्यादा गिर चुकी है कि ये लोग किश्तें भी नहीं चुका पा रहे अपने देश के कर्ज की। और मैंने आपको तब भी बताया था छः महीने पहले ही कि जो चीन के टूरिस्ट हैं वो भारतीय टूरिस्टों को मालदीव में रिप्लेस कर ही नहीं सकते, क्योंकि चीन बहुत दूर पड़ता है मालदीव से, फ्लाइट का खर्चा ज़्यादा होता है। दूसरी बड़ी बात, चीनियों के पास मालदीव से बेटर ऑप्शन है, वो भी सस्ते में। वो इससे आधी रेट की फ़्लाइट में ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं, फिलीपींस जा सकते हैं, इसके अलावा वो जापान, कोरिया जा सकते हैं, वो बेटर ऑप्शन है। भला वो मालदीव आएँगे क्यों, वो भी डबल खर्चा करके? इससे बेटर है कि वो कहीं और ऑप्शन देख ले। तीसरी बड़ी बात जो इम्पोर्टेंट है वो ये कि चीन की सरकार कह तो देगी मालदीव को कि हम टूरिस्टों को प्रमोट करेंगे कि आप मालदीव जाइए, लेकिन क्या चीन की सरकार घर घर जाकर कहेगी ज़बरदस्ती लोगों को कि जाओ मालदीव, घर से निकलो? नहीं, ऐसा नहीं होता। लेकिन मालदीव का मंदबुद्धि राष्ट्रपति इस बात को नहीं समझा और इसका खामियाजा आज पूरा मालदीव भुगत रहा।